omshanti. अब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 21 जनवरी की शुरुआत की। हमारे संकल्पों को हम सिद्धि स्वरूप कैसे बनाएँ, मतलब उनको सिद्ध कैसे करें, उनको हम प्रैक्टिकलिटी में कैसे लेके आएँ। तो इसलिए परमात्मा आज के वरदान में कहते हैं कि संकल्प रूपी बीज को सदा समर्थ बनाने वाले ज्ञानी तू आत्मा भवा। पावरफुल बनाना है इनको। सो ज्ञान सुनने और सुनाने के साथ साथ ज्ञान स्वरूप बनो। ज्ञान सुनना, सुनाना, है ना। कोई अगर ज्ञान को सुनता है, उसको अगर रट ले, सुना भी सकता है, लेकिन परमात्मा कह रहे हैं कि उसका स्वरूप बनना है। कि अगर हम किसी को कहते हैं क्रोध नहीं करना, तो हमें जितना हो सके कंट्रोल करना है और उसको परिवर्तन करना है, क्रोध को शांति में परिवर्तन करना है, पवित्र संकल्प सोचना है, अपवित्र नहीं सोचना है। तो जो जो हम सिखाते हैं औरों को, उसको हमें खुद प्रैक्टिस करनी है। लेकिन हाँ, हंड्रेड परसेंट purity में पहुँचने में टाइम लगता है, गलतियाँ होती हैं, लेकिन ट्राई करते रहना है। ज्ञान स्वरूप अर्थात जिनका हर संकल्प, बोल और कर्म, थॉट्स, वर्ड्स एंड एक्शंस समर्थ हों, मतलब शक्तिशाली हों, व्यर्थ समाप्त हो जाए। क्या होगा, कैसे होगा, इसने तो ऐसे क्यों किया, ये इंसान ऐसा ही है, इसको नहीं करना चाहिए था, ये मेरे साथ में ऐसे क्यों है, ये व्यर्थ संकल्प हो जाते हैं। जहाँ समर्थ हैं वहाँ व्यर्थ नहीं हो सकता। जहाँ पावरफुल थॉट्स हैं, जहाँ प्योर थॉट्स हैं, वहाँ पर वेस्ट थॉट्स नहीं हो सकते। जैसे प्रकाश और अंधियारा साथ साथ नहीं होता। तो कुछ लोग कहते हैं कि स्वर्ग नर्क यहीं पर है, लेकिन परमात्मा कहते हैं जहाँ अंधियारा है वो नर्क, जहाँ उजाला है, दिन है, वहाँ स्वर्ग। मतलब कि इम्प्योरिटी में purity नहीं हो सकती, purity में इम्प्योरिटी नहीं हो सकती। सो स्वर्ग मतलब सत्युग, मतलब कि प्योर, वहाँ पे कोई असुर नहीं हो सकते, वहाँ पे देवता होते हैं। और अभी कोई देवता नहीं हो सकते, सब असुर हैं। जो ज्ञान प्रकाश, तो, तो ज्ञान प्रकाश है, व्यर्थ अंधकार है। ज्ञान प्रकाश हो गया और व्यर्थ अंधकार है, इसलिए ज्ञानी तू आत्मा माना हर संकल्प रूपी बीज समर्थ हो। हमारे जो भी संकल्प हैं, जो भी थॉट्स हैं, सबके कल्याण के लिए हो, स्व का कल्याण भी औरों का कल्याण भी, समर्थ हो, शक्तिशाली हो। जिनके संकल्प समर्थ हैं <clears throat> उनकी वाणी, सोचो आप समय अपने आप को ही सोच लो कि अगर आपके संकल्प बहुत समर्थ हैं, अगर आपके संकल्प बहुत ही शक्तिशाली हैं, प्योर हैं, तो आपकी वाणी, उनकी वाणी जहाँ आपकी वाणी, कर्म संबंध सहज ही समर्थ हो जाता है। हमारे जो कर्म होंगे, हमारी जो वाणी होगी, हमारे जो संबंध होंगे, वह सहज ही समर्थ हो जाते हैं, शक्तिशाली बन जाते हैं। वो उसमें फिर किसी को कमजोरी या किसी को नेगेटिविटी फील नहीं होती है, इम्प्योरिटी फील नहीं होती है। ये कैसे पॉसिबल है, इसको प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ये प्रैक्टिकल लाइफ के बारे में है। इसको आप सीख सकते हैं brahmakumaris में जाकर के और डिटेल्स में। omshanti.